100din100yog के सफ़र में आप सभी का स्वागत है। चलिए आज की योग क्रिया शुरू करें। आज हम करेंगे cat-cow pose. सबसे पहले वज्रासन में बैठेंगे। अब धीरे से हाथों को आगे लेकर आएंगे और अपने घुटनों पर आ जाएंगे। अपने हाथों के बीच में अपने कंधों के समान दूरी बनाएं और इतनी ही दूरी अपने पैरों के बीच में भी बनाएंगे। सांस भरेंगे, अपने पेट को अंदर की तरफ खींचेंगे और कमर वाले हिस्से को नीचे की तरफ लेके आना है। हमारे कंधे और हमारे हिप्स पहले वाले अवस्था में ही रहेंगे। सिर्फ कमर वाले हिस्से को आपको जितना नीचे ला सकते हैं लेकर आएंगे। अपनी गर्दन को इस तरह से ऊपर उठाएंगे और सामने की तरफ देखेंगे। 2 से 3 सेकंड आपको इसी अवस्था में रहना है। इसके बाद अपनी गर्दन को सीधा करेंगे और अपनी कमर को भी सीधा करेंगे। अब अगले अवस्था के लिए हमें अपने हिप्स को गोल घुमाते हुए अंदर की तरफ खींचना है, जितना आप खींच सकते हैं, और अपनी पीठ को आपको ऊपर की तरफ लेके जाना है। जितना आप ऊपर उठा सके अपनी पीठ को उतना ऊपर उठाएंगे, जिस तरह से आप वीडियो में देख रहे हैं। इस अवस्था में हमारी गर्दन सीधी रहेगी और आपको नीचे की तरफ देखना है। इस अवस्था में भी आपको 2 से 3 सेकंड रुकना है और फिर पहले वाली अवस्था में आ जाएंगे। इन अवस्थाओं को आपको कम से कम 4 से 5 बार जरूर दोहराना है। यह अवस्था अगर आप दिन में बहुत ज़्यादा बैठने का काम करते हैं, एक ही स्थिति में बैठे रहते हैं, तो उसमें आपको बहुत ज़्यादा फायदा देगी। यह हमारे शरीर को लचीला बनाती है, हमारी रीढ़ की हड्डी को लचीला बनाती है। तो अगर आपके कंधों में दर्द है, आपकी रीढ़ की हड्डी में दर्द है, कमर में दर्द है, हिप्स में दर्द है, तो आपको बहुत ज़्यादा यह क्रिया करने से फ़ायदा मिलेगा। साथ ही यह साइटिका के दर्द में भी बहुत ही लाभकारी है।